ओम शान्ती आज 1st October 2022 है और प्यारे बाबा ने हम बच्चों को यह याद दिलाया कि बाबा सर्व संबंधों की साकरीन है तो ऐसे बाबा को हमें बहुत सने से सर्व संबंधों से याद करना है प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को वर्दान दिया नथिंग नियू के पाठ द्वारा विघनों को खेल समझ कर पार करने वाले अनुभवी मूरत भव बाबा ने हम बच्चों को अनुभवी मूरत भव का वर्दान दिया और इसकी विधी बतलाई कि जब हमारे सामने विघन आता है तो उसे खेल समझो जब विघन आता है तो बच्चे घबरा जाते हैं परिशान हो जाते हैं और कई बार तो हम सोच में पढ़ जाते हैं कि बार बार हमारे सामने ही ऐसी मुसीबतें ऐसे विघन क्यों आ रहे हैं बाबा ने हम बच्चों को ये राज बतलाया कि जब मूर्ती बनाई जा रही होती है मूर्ती को बहुत सारे हतोडे सेहन करने पड़ते हैं लेकिन जब एक साधारन पत्थर होता है उसको कोई भी हतोडे सेहन नहीं करने पड़ते हम बच्चों को ये कहानी तो याद होगी कि दो पत्थर एक जिसने हैमर को हतोडों को सहा तो वो पूझनिया मंदिर में पूझनिया मूर्ती बन गई और एक पत्थर जिसने हतोडों को नहीं सहन किया वो उस मंदिर का दर बन गई अर्थार्थ जिस पर लोग चड़ कर चले जाते थे लेकिन जिसकी पूझा और वंधना होती थी जिसने सहन किया अर्थार्थ जितना हमारे सामने कोई परीक्षा आती है कोई विघन आता है लेकिन अगर हम उसे खेल समझ कर बाप के साथ पार करते हैं तो वो हमें अनुभवी बनाता है आगे ले जाता है और यही हमारे माक्स भी आट कराता है तो बापा ने हम बच्चों को कहा कि हमें विघनों से घबराना नहीं है बलके विघनों का वेलकम करना है कि आओ और हम उसे अनुभवी मूरत बनकर खेल समझ कर पार करेंगे तो यह सुन्दर जो स्मृतियां बाप ने आज हमें दिलाई है अगर आज हमें ऐसा लग रहा है कि मेरे जीवन में कोई विघन है तो आज के स्वरदान को हम अवश्य याद रखे कि यह विघन नहीं है लेकिन यह हमें आगे बढ़ाने के लिए मूरती बनाने के लिए पू झाल